हेलो एवरिवन आज मैंने जो पैटर्न तियार किया है यह है एप्लिक वर्क का एप्लिक पर जरूरी नहीं है कि आप कोई फूल यह पत्ते वगारा यह बनाए यह जैसे यह मैंने एक गुरिया बनाई है और उसको जो मैंने फराक उसका बनाए है यह मैंने अप्लिक वर्क से जैसे मैंने कपड़े के ऊपर कपड़ा लगाया है और यह मैंने सारा वह जैसे तरपाई करते हैं उस तरह मैंने स्टिच किया है इसको मैंने सिया था और यह मैंने उसका इस तरह यह सारा ब्लॉज वगरा बना के साल इसी स्टिच से मैंने जोड़ा है और यह मैंने इसके एक पर आपने इन दोनों चीजों को मैंने कठे पक्ड़ है ये उपर का कपड़ा ये बारेक नीचे ये मैंने लाइनिंग लगा है पर ये इसको मैंने इस तरह. चुम की की तो इसको ऐसे ऐसे पकड़ के रखा है और उसके बाद इसके बाद यह स्टीच लगाना है यह अंदर जैसे गुंचलाई करते हैं यह एक निची स्लाई लगाके यह देखें यह इसे उपरा गया पिजिए इसके अंदर से अंदर से ऐसे गजाए ताकि पताना चले कि अप्लिक वर्क तो फूल बगएरा या डिजाइनिंग हार तरह की की जा सकती है लेकिन यह भी अप्लिक वर्क का एक मैंने स्टाइल बनाया है तो यह देखें जैसे करके इसको और फिर यह कप्लिक इंदर से ऐसे गजारना है ताकि यह साथ लग देखें कि इसको कहते हैं गुम सलाई भी कहते हैं और यह लेड़ी भी कहते हैं लेड़ी कारके तो इसको तरपाई से जोड़ दिया जता है कि यह थोड़ा संदर हुलका सकी है ताकि वो उसका नजर ना आए यह देखें इस तरह कि अंदर है ऐसे पिर इसको यहां पर स्टिच लगा दिया अंदर करके आपर इसको यह अंदर है स्टिच लगाते हैं ताकि यह बाहर नजर ना आए इस तरह अब यह बहुत जैदा भूला हुआ हम इसको यहां पर स्टिच भी लगा सकते हैं ताकि यह थोड़ा सा इस तरह भी अच्छा लगता है यह थोड़ा से इसको हम हम इसके यहां पर ऐसे हम स्टिच लगा सकते हैं ताकि यह थोड़ा सासे थोड़ा नीची हुआ है यह ठीक है इस तरह इसको अंदर अंदर ही ना स्टिच लगाएंगे यह थोड़ा से लाइन दो डिलाएन दो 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 कुम्हों तांके मौत झाल यह ऐसे इसको स्टिच लगा देंगे ताकि यह ज्यादा वो फूला बना नजर आए और अगर फूला भी नजर आएगा तो फेपी ठीक है यह लेकिन यह हमारा एप लिकवर का यह स्टिच त्यार है यह मैंने से यह बटरफ्लाई बनाई है यह चोटी-चोटी सी और यह मैंने गुड़िया बनाई है और यह बटरफ्लाई को पकड़ने की कोशिश का दिये तो अमीद आपको पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो प्लीज में सिब्सक्राइब करें ओके लाफेज